सब्सक्राइब करिए अन्या टेक्साव एललपी चैनल को और बेल आइकन को दबाएए सबसे पहले लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए नमस्कार दोस्तों मैं निधिस सिंग अन्या टेक्सवाप LLP टैली सर्टिफाइड पार्टनर दोस्तों आज मैं आपके समने फिर से एक वीडियो लेके आ रहा हूं टैली प्राइम के बारे में जो कि दोस्तों कि बहुत ही बड़ा इसू आ रहा है कस्टोमर में जिसने टैली इस तरीके से कौन सी शेटिंग करनी है दोस्तों आज मैं आपको इस वीडियो में बता हूंगा दोस्तों किस तरिके Fasc. कहां पर शेटिंग करनी है शेटिंग करने से पहले दोस्तों इस चैनल पर नए आए हो तो प्लीज सब्सक्राइब कर लिजिए एंड बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए चलिए हम चलते हैं फिर से टैली प्राइम में प्रिंट कर रहे हैं तो आपका जैसे यहां पर एड्रेस जो आ रहा है वह जो सेम की बाइर का रहा है यह अंको सारे मिड़न को रहे है कि कहा से यह ऑफ दोस्ते के सबसे पहले है इंवाइस इस ओपन कर लिया हूं या वाूच आ उपन कर लोगे वाूच Numु Parl इनक वाँचन उपन करने के भाद दोस्तों इहां पर एकम कर संधर करना है और पी करने पर तोस्तों यहां पर आपकर अधर कॉन्फिरगररेयशन आपको करंट पेंठ और जाना है करने के बात दोस्तों यहा यहाँ पर show more पर click कर दीजे, show more पर click करते ही दोस्तों, यहाँ पर आप नीचे आ जाईए, header, company address आ गया, यहाँ पर आपका आ गया, party details, party details में आप जाएंगे दोस्तों, यहाँ पर आ रहा है consigning, show consigning details, यहाँ पर yes कर दीजे, show consigning details को, yes करने के बाद मैं escape करता हूँ, यह mostly लोगों को यह option मिल जाता है दोस्तों, यहाँ पर yes करने के लिए, मैं एक बाग preview देख लेता हूँ, preview पर alt z करते हैं, यहाँ पर आपका देखी address, आपका consigning का option आ गया, अब म मैं इस invoice में address change कर देता हूँ, यहाँ पर मैं address दोस्तों दाल देता हूँ, plot number 3, बदरपूर, new Delhi, यहाँ पर Delhi लिख देता हूँ, 44, अब enter, enter करके accept कर देता हूँ, यहाँ पर मैं दोस्तों, अब इस invoice को मैंने consigning change कर दिया, यहाँ पर alt p करके अगर मैं देखता हूँ, क्या option आ रहा है, मैं consigning off one करने पर, alt z, यहाँ पर देखिए दोस्तों, अभी भी same address आ रहा है, कि मैंने, जो कि मैंने invoice में change कर दिया है address, यह problems mostly client को आ रहा है, consigning on करने के बाद भी दोस्तों, तो यह कैसे change होगा address, यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर print पर आप जाओगे, again, invoice पर alt p, यहाँ पर आपको जाना है, दोस्तों, current page पर enter करेंगे, यहाँ पर configuration में जाएंगे, यहाँ पर आजा no करने के बाद escape करेंगे, अब मैं preview देखता हूँ again, यहाँ पर alt z, यहाँ पर दिखिए दोस्तों, आपका consigning change होगा, consigning में मैंने दिया था plot number 3, बदरपूर, न्यू दिल्ली, आपका दिल्ली कोड यह, और आपका buyer में आपका यह बैंगलोर का address है, इस तरीके से दोस्तों, आप consigning और buyer का, आप यहाँ पर address change कर सकती हो, second दोस्तों, बहुत सारी clients के problem आरी, जैसे आप यहाँ पर invoice में आप देख रहे है, height बहुत कामार, height width कहां से किया जाए, यहाँ पर escape again, आप दोस्तों, यहाँ पर configuration में जाएंगे, यहाँ पर show more पर click कर दिजे, double click करके, यहाँ यहाँ पर last में एक दम नीचे आजाए, यहाँ पर option आ गया, यहाँ पर height normal invoice का, यहाँ पर double click करके, यहाँ पर मैंने लिख दिया 13, यहाँ पर आप नीचे आजाए, with invoice मैंने यहाँ पर कर दिया 12, escape करेंगे दोस्तों again, यहाँ पर preview करेंगे, इस तरीके से all jet करके, यहाँ प change करना है, यहाँ पर फिर से configuration में जाईए, यहाँ पर show more पर click करेंगे, तभी आपको show करेगा वो option, एक दम last में आ जाईए, यहाँ पर 29, आपका आ रहा है, height 13 है, मैंने अगर 14 कर दिया, और आपका, यहाँ पर width है, normal आपका, 12 है, कीक है, इसको भी कर देते हैं, 12, preview, आपका all jet, इस तरीके से दोस्तों, आपका यह height width यहाँ से change हो जाएगा, तो इस तरीके से आप height width भी change कर सकते हैं, आप यहाँ से change कर सकते हैं, आपको configuration में जाना है, यहाँ पर click करके, आपको यह शारे option अगर दिख रहे हैं, अगर नई दिख रहे हैं, यहाँ पर show more कर दीजे, यहाँ पर सारे option यहाँ पर आपको मिल जाएंगे, इस तरीके से दोस्तों, आप height width भी change कर सकते हैं, और consigne को, और buyer का address अलग-अलग आप different आप रख सकते हैं, इस तरीके से teleprime में यह consigne height आपका change होता है, यह वीडियो अगर द दीगा, share कर दीगा, subscribe करना मत दूलिए, thanks for watching.